कि आएगा और इसमें हमेशा की तरह इस बार भी एक पेसेंट और उसका एक अटेंडेंट को भोजन फ्री होगा खाना यह तीस अप्रेल को होगा वन दे प्रोग्राम में स्क्रीनिंग का वाटी से दोक्टर्स को बहुत ज्यादा टाइम होता तो अपना टाइम नहीं मिलता है अगर इस बार एक अजार से उपर आया तो नेक्स्ट एयर फिर कोशिश करेंगे कि उसको दो दिन का लिया जाए गवाटी लाइन साई होस्पिटल का आएगा उनका छे साथ आदमियों का टीम आता है पूरा डोक्टर्स तो एक ही होता है बाद बदकी इनका टेक्निसियन व कि अगर कोई प्रेस्क्राइब करते हैं तो फ्री ओकी पॉस्ट दिया जाता है जो वेलेबल होती है लिटी ने जैसे एक छोटा बस में जाता है जिसका के पैसिटी होता है 20-25 का तो उसमें खाली 2 प्रेसेंट अलवड होता है हर पैसेंट के साथ से अलग से अरणिन नहीं ह साथ में कोई भी दो अच्छा जो अटेंड़ उन्को साथ में भीज दीदिते हैं अगर उनके साथ कोई भी अटेंड़िन नहीं है तो हम लोग हमारा यहां से अटेंडेंड़ दीदिदेते हैं चला जाता है साथ वो बीपीयल काड़ होल्डर का ही होगा यह यह बेसिकली जो लोग कैपेबल नहीं है फाइदेंसी ली उनके लिए किया जाता है अब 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 लोग करवाता है वैसे उनको उसी तुरू से जाना पड़ेगा कि अब विस्वनातवाशियों से यही रिक्वेश्ट करेगा कि सभी समाज के लोग इसमें पूरा से पूरा एक सहयोग दें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा पेसेंट आए और उनको ज़्यादा से ज़्यादा उनकी सेवा की जा सके हम लोग मारवाडी समाज और सुन्दारा मादिव के तरफ से कर रहे हैं बीच में तीन साल का करोना के कारण से गेप हो गया था इस बार भी इच्छा है कि बहुत अच्छा से किया जाए तो इसमें लाइन्स गवाटी आई होस्पिटल के डोक्टर्स आएंगे उनकी टीम आएगी और वो लोग सब स्क्रीनिंग करेंगे मैनली होगा यह केट्रक के लिए इसक्रीनिंग करेंगे और जिनका केट्रक निकलेगा उनको गोहाटी में फ्री ओफ कोस्ट उनका टीटमेंट होगा पूरा केट्रक का ओपरेशन होगा और उसके बाद में उनको लाना ले जाना सफ्री रहेगा और जिनका अगर किसी का नजर कमजोर होगा तो उसके लिए फ्रियोग कोश्ट या चस्मा भी उनको वित्रण किया जाएगा और लास्ट टाइम जब 19 2019 में हुआ था तब तक्रीबन एकजार पेसेंट आये थे उसमें से साड़े 400 से 500 पेसेंट का ट्रिक्मेंट हुआ था फ्री और कोश्ट ऑपरेशन हुआ था यह संख्या जहां तक मैं समझता हूं पूरे नोर्थ इस्ट में सबसे ज्यादा थी और उसका उतना पेसेंट आने का सबसे बड़ा सरह आप लोग करें तो उसी क्वांटिटिटे में या उससे भी ज्यादा पेसेंट आये तो हमारे विसुना चराली के लिए बहुत अच्छा हो गया हुआ है कि इस प्रेड कोरी दिले भालोगो जिमन परेशा कोरी ले बालोगो है हम लोग यह करते ना हम लोग पूरे दिन रहते ना इतना सिवाद देखे जाते मतलब इतना एनरजी रहता है ना इतना अच्छा लगता है कम से कम एक हजार पेसे Study B.A.C. Nursing and GNM at Saint Martha Institute of Nursing, Guwahati